नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। Puja Shaktti चैनल में आप सभी मेरे भाइयों और बहनों का बहुत बहुत स्वागत है। आज जिस नए विषय पर हम चर्चा करेंगे वो है sharad purnima 2019, जो कि बहुत खास होने वाली है। शरद पूर्णिमा पर आप सभी जानते हैं कि खीर का भोग लगाकर माता लक्ष्मी को प्रसन्न किया जा सकता है, परंतु आज हम आपको बताएंगे कि पांच ऐसी बहुत ही प्राचीन चीज़ें जिनका प्रयोग करके आप जो है माता लक्ष्मी को बड़ी आसानी से प्रसन्न कर सकते हैं। ये जो चीज़ें हैं माता लक्ष्मी को भोग में लगाने से शरद पूर्णिमा वाले दिन आपके जीवन में आपको सुख समृद्धि के साथ साथ जो है धन की प्राप्ति होती है। शरद पूर्णिमा की पूजा अगर प्राचीन नियमों के अनुसार की जाए या जो ये भोजन की पांच चीज़ें हम आपको बताएंगे इनका भी प्रयोग उसमें कर लिया जाए तो दिवाली की पूजा का जितना महत्व होता है उतना ही महत्व आपको प्राप्त होगा। दिवाली से पहले शरद पूर्णिमा लक्ष्मी माता के जन्मदिन के तौर पर मनाई जाती है। अश्विन मास के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा को ही शरद पूर्णिमा के तौर पर मनाया जाता है। इस दिन जो है चंद्रमा की सोलह कलाएं देखने को मिलती हैं। साल भर की जितनी भी पूर्णिमा है उनमें सबसे बड़ी पूर्णिमा जो है ये मानी जाती है। इस साल 2019 में शरद पूर्णिमा 13 october यानी रविवार के दिन पड़ रही है। बहुत ही खास दिन होने वाला है, बहुत अद्भुत संयोग है। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार इस दिन धन की देवी माता लक्ष्मी समुद्र मंथन से प्रकट हुई थी, इसलिए इस दिन विशेष रूप से माता लक्ष्मी को ही समर्पित किया जाता है। परंतु इस दिन जो है कृष्ण जी की कृपा दृष्टि भी प्राप्त की जाती है, क्योंकि ऐसा माना जाता है शरद पूर्णिमा वाले दिन वो साक्षात धरती पर उतरकर जो है अपनी गोपियों के साथ रासलीला रचाते हैं। तो खीर का बहुत महत्व है। खीर जो है माता लक्ष्मी को भी बहुत प्रिय है। खीर जो है लड्डू गोपाल कृष्ण जी को भी बहुत प्रसन्न करती है। इस अवसर पर माता लक्ष्मी को प्रिय पांच वस्तुओं का भोग लगाना यानी प्रसाद स्वरूप बांटने से या स्वयं खाने से भी धन समृद्धि में वृद्धि होती है, माँ लक्ष्मी की विशेष कृपा प्राप्त होती है और ये जो वस्तुएं हैं घर में बड़ी आसानी से प्राप्त हो जाती हैं। तो भाइयों और बहनों, सबसे पहले जो पहले वीडियो में हमने आपको बताया था कि खीर किस प्रकार से बनानी चाहिए, उसमें हमने आपको चावल की खीर की पूरी जानकारी दी थी। आज उसके अलावा पांच जो वस्तुएं वो हैं मखाने की खीर। शरद पूर्णिमा को जो है माता लक्ष्मी की पूजा करने के बाद आप मखाने की खीर का भोग ज़रूर लगाएं या मखाने आप जो हैं सीधे सीधे जो नैवेद्य होते हैं उनके साथ रख सकते हैं, परंतु इसमें आपको किशमिश और बादाम का यूज़ नहीं करना है। इसके अलावा आप काजू का यूज़ करते हैं, यानी सफ़ेद ड्राई फ्रूट्स जो होते हैं आप उनका प्रयोग कर सकते हैं। आप जो है पिस्ते का प्रयोग कर सकते हैं, परंतु उसमें नमक नहीं होना चाहिए। मखाने का संबंध चंद्रमा से होता है, चंद्रमा को देवी लक्ष्मी का भाई माना जाता है। साथ ही साथ इस दिन जो है माता लक्ष्मी के बीज मंत्रों का प्रयोग करके आप मखाने अगर पहले आप बीज मंत्रों का प्रयोग करते हैं, मखाने की कटोरी सामने रख लेते हैं और 108 बार या आपकी जितनी श्रद्धा हो, जितनी बैठक हो सके उतने बीज मंत्रों का प्रयोग करके आप उन मंत्रों से जो है इन्हें अभिमंत्रित कर लीजिए मखानों को। उसके बाद आप पूरे परिवार के लोग जो घर में रहते हैं उन्हें खाने के लिए दीजिए। इस चीज़ को आपको दान में नहीं देना है, पड़ोसियों को नहीं देना है, किसी और को नहीं देना है। साक्षात लक्ष्मी जी की कृपा आप पे बरसेगी और शुक्र की कृपा भी आपको मिलेगी। इसके अलावा माता लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए आप भोग में बतासे का प्रयोग ज़रूर करें। रात्रि जागरण में आप बताशे का भोग लगाकर उसके बाद जो है आप सभी को बांटें, क्योंकि बताशे का संबंध सीधे सीधे चंद्रमा और शुक्र ग्रह से बताया गया है। बताशे के भोग से माता दुर्गा भी बहुत प्रसन्न होती है, अष्टलक्ष्मी माता भी बहुत प्रसन्न होती है, महाकाली भी बहुत प्रसन्न होती है, सरस्वती माता भी बहुत प्रसन्न होती है। आप दिवाली के दिन बताशे और चीनी और मखाने से भी माता लक्ष्मी को प्रसन्न कर सकते हैं, परंतु अगर शरद पूर्णिमा वाले दिन आप ये कार्य कर लेते हैं तो आपको बहुत ही जल्दी जो है सुख समृद्धि आपके जीवन में देखने को मिलेगी। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार माता लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए मखाने, चावल बहुत प्रिय बताए गए हैं। इसके अलावा फलों में जो है माता लक्ष्मी को अनार बहुत प्रिय माना गया है, तो आप इस दिन अनार का भोग ज़रूर लगाएं। अनार जो है देख लें उसमें किसी प्रकार का दाग ना हो और बहुत ही सुंदर दिखने वाला अनार हो। उसे पहले घर में धोकर उसे साफ कर कर उसके बाद ही माता लक्ष्मी को जो है इसे अर्पित कर कर भोग लगाएं। उसके बाद दूसरे दिन सभी परिवार के जितने भी लोग हैं इसे प्रसाद स्वरूप ग्रहण करें। हिंदू धर्मशास्त्र में पूजा पाठ से जुड़े कार्यों में पान का बहुत महत्व बताया गया है। पान को जो है प्रसन्नता का कारक माना जाता है। पूजा में पान पर सुपारी का प्रयोग किया जाता है, इसलिए शरद पूर्णिमा वाले दिन माता लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए आप उनकी पूजा में मीठे पान का प्रयोग जरूर करें, परंतु इसमें चूना नहीं होना चाहिए। पान जो है सभी देवी देवताओं को प्रिय बताया गया है। पान माता काली का जो है विशेष भोग बताया गया है। आप जो है माता लक्ष्मी को प्रसन्न कर सकते हैं मीठे पान से। इसके अलावा जो है बहुत से देवी देवता केवल पान के भोग से ही प्रसन्न हो जाते हैं। तो भाइयों और बहनों, इस शरद पूर्णिमा का पूरा पूरा लाभ उठाइएगा। साफ सफाई का बहुत ध्यान रखिएगा, क्योंकि नव दुर्गा, देवी दुर्गा या माता लक्ष्मी की पूजा में साफ सफाई का विशेष महत्व रखना चाहिए, अन्यथा गरीबी का मुख भी देखना पड़ सकता है। तो साफ सफाई का विशेष ध्यान रखिए। बाकी जो है माता लक्ष्मी आप सिर्फ भाव से जो है पूजा पाठ करिए, कोई खर्चे की ज़रूरत नहीं है। किसी चांदी की कटोरी, सोने की कटोरी या बहुत ज़्यादा तामझाम करने की ज़रूरत नहीं है। आप थोड़ा सा भोग लगाइए, क्षमता अनुसार भोग लगाइए। व्रत कर सकते हैं तो ठीक है, नहीं कर सकते हैं तो शाम के समय की पूजा ज़रूर करें और भाव से पूजा करें। बस इतना ध्यान रखें, जितने भाव से आप पूजा पाठ करेंगे उतनी ही जल्दी माता लक्ष्मी आप पर प्रसन्न होकर जो है आपके जीवन में समृद्धि आपको देंगी। तो भाइयों और बहनों, आज अपनी वाणी को यहीं विराम देते हुए मैं आशा करती हूँ आज का वीडियो आप सभी को बहुत पसंद आया होगा। हम फिर मिलेंगे किसी नए विषय पर चर्चा करते हुए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद मुझे सुनने के लिए। धन्यवाद दोस्तों।